एक साइन्स की एक जानकारी की साखा या जानकारी का हिस्सा या उसको विद्ज्ञान भी कह सकते हैं यहां पर एक लिस्ट दी हुए है वर्ड्स की जिसके पीछे ओलोजी आता है मैसे फॉलिंग ब्रांच इसको पीछे ओलोजी पढ़ेंगे इसको साइकलोजी पढ़ेंगे और साइकलोजी में आता है नैचर फंक्सान और फीनोमेना आप दा हुमन पाइम इंसान के सभाव के बारे में इंसान क्या काम करता है उसके बारे में और इंसान के दिमाग के बारे में रिरिटेट जबन पढ़ते हैं तो सोच के बारे में जब को जिसने रेक के बारे में पढ़ते हैं इसको एंटोम जारा है का अग्लापोलोजी हम प्लांक्स एणिसरे और आंइमल्स जतने वाड़े चारो और चीजी हैं सोईल हो चाहिए वो सान हो चाहिए वो एयर हो उन सब के बारे में हम पढ़ते हैं अगला एंत्रोपोलोजी एंत्रोपोलोजी में हम इंसानों के बारे में पढ़ते हैं उनके इंसान के बारे में इंसान के वैवार के बारे में लोगों के बारे में सब के बारे में हम पढ़ते मिलती है मचले है कितने ब्रकार कही है मचले की ट्रह्ट मचले क्या कहतीयां किस तरह से अर्वwr इस पर्तियां वह सब करती वहाई हम क्वाई अकले और नफुमलओंगे इस तायरेसंthose प्रहाराबेने हैं जानवर किस चीज के अकॉर्टिंग लिए करते हैं को कब घुसरा आता यका उनका बुरा लगता है। इनको बूक हो यह पर्टेश अब मिठोलोजी ब्नांठी पढ़ते हैं। अब बाइलोजी, बाइलोजी में हम दोनों चीज़े पढ़ते हैं, लिविंग तिंग्स, में प्लांट्स के बारे में भी पढ़ते हैं, और एनिमल्स के बारे में भी पढ़ते हैं, प्लांट्स और एनिमल्स के बारे में जो पूरी तरह बायोग्राफी जो होते हैं, वो साथ हो रही है कहांप नहीं हो ओख निल फेर्ट अगला्त मेटियारॉलोजी है इम एकृश हमएं कि आज डांब हम इस्थन नीऊरियूरोजी मतलब होता है हमारा दिमाग हमारी नसे हमारा इस्टम अगला है डेंड्रोलोजी, डेंड्रोलोजी जो हम पढ़ते हैं, वो हम पढ़ते हैं, अगला है डेंड्रोलोजी, डेंड्रोलोजी में सारे पेड़ों के बारे में पढ़ते हैं, कि पेड़ की कितने टाइपस होते हैं पेड़ क्या करते हैं पेड़ अपना कूट कैसे बनाते हैं कैसे रहते हैं यह सब डेनट्र थृू पड़ता है लास्ट hotel == Archeology Hoş ishing 100- cases का नामologी में Send नहीं होता है For example, science dealing with the nature and properties of light is called optics सारी ब्रांचिस का नाम ओलोजी से कतम नहीं होता जैसे कि अगर हम light की property की बात करें तो जिस ब्रांच में हम light की property के बारे में पढ़ते हैं उस ब्रांच को optics कहते हैं दूसरी भी एक्जामपल है मेलियरोजी, physics, chemistry यह कोई भी ओलोजी पे खतम नहीं होती है ओलोजी पे only यही ब्रांचिस कतम होती है